इस क्वेश्चन में कह रहा है if seven x eight is exactly divisible by nine, अगर ये नंबर कुछ x की जगह रख के अगर ये जो भी नंबर आता है वो अगर नाइन से डिविजिबल है तो हमें लीस्ट वैल्यू निकालनी है x की, सबसे छोटी वैल्यू निकालनी है x की कि कौन सी आएगी। तो देखिए हमें हमने नाइन की डिविजिबिलिटी देखी थी, बिल्कुल एग्जैक्टली थ्री की तरह थी। जब हम सारी डिजिट्स का सम करते हैं और जो नंबर आता है वो थ्री की डिविजिबिलिटी के केस में अगर थ्री से डिवाइड होता है तो पूरा नंबर डिविजिबल है। और इसी तरीके से नाइन की डिविजिबिलिटी के केस में जब सारी डिजिट्स ऐड करते हैं और जो नंबर आता है वो नाइन से डिविजिबल होता है तो नाइन से डिविजिबल माना जाएगा ये होल नंबर। अब नंबर क्या है हमारा, सेवन है, एक्स है और एट है। तो एक्स हमारा अल्फ़ाबेट है, नॉन न्यूमरिक वैल्यू है, तो हम सिर्फ न्यूमरिक वैल्यूज़ को ऐड कर देंगे। तो ये कितना आ रहा है, फिफ्टीन। अब फिफ्टीन तो नाइन से डिविजिबल नहीं होता है, राइट, फिफ्टीन नाइन से डिविजिबल नहीं होता है, लेकिन फिफ्टीन में कितना ऐड करें जो नंबर आए वो नाइन से डिविजिबल हो जाए। तो देखिए अगर हम नाइन का टेबल देखें, नाइन वन ज़ा नाइन होता है और नाइन टू ज़ा एटीन होता है। तो फिफ्टीन से बड़ा नंबर, फिफ्टीन में ऐड ऑन करना है कुछ, तो फिफ्टीन से बड़ा नंबर एटीन है, तो फिफ्टीन में क्या ऐड करें कि हमारा एटीन आ जाए। तो फिफ्टीन में क्या ऐड करें कि हमारा एटीन आ जाए, तो ऑब्वियसली थ्री ऐड करेंगे। तो जिसको हमने ऐड किया है उसको हम x की जगह रख देंगे। तो देखिए अगर मैं यहाँ पे सेवन, थ्री और एट रख देती हूँ, जिस, तो ये कितना आ जाएगा, सेवन प्लस थ्री प्लस एट, तो ये आ गया एटीन, और एटीन नाइन से डिविजिबल होता है। तो लीस्ट नंबर क्या आ गया हमारा, थ्री आ गया। तो hence C part is our correct answer. Let's do next question now. इस क्वेश्चन में कह रहा है if thirty seven three seven y four is exactly divisible by nine, ये जो नंबर है पूरा वो नाइन से पूरा पूरा डिविजिबल है, then the least value of y is, तो हमें लीस्ट वैल्यू निकालनी है y की क्या होगी। तो देखिए अब नंबर क्या है हमारा, अब नंबर है हमारा थ्री सेवन वाई एंड फोर, और हमें पता है नाइन की डिविजिबिलिटी थ्री की तरह ही होती थी, तो सारी न्यूमरिक वैल्यूज ऐड कर लेते हैं, नॉन न्यूमरिक छोड़ देते हैं। तो ये कितना आ गया, seven plus three is ten, ten plus four is fourteen. अब नाइन के टेबल में देखेंगे फोर्टीन से बड़ा नंबर, तो अगर आप देखेंगे नाइन वन ज़ा तो नाइन होता है जो छोटा है फोर्टीन से, नाइन टू ज़ा एटीन होता है जो फोर्टीन से बड़ा है। तो अब देखिए फोर्टीन में कितना ऐड करूं कि एटीन आ जाए, राइट, क्योंकि ये 14 से बड़ा 18 ही है तो 18 लाना है, तो 14 में 4 ऐड करेंगे तो हम 3 7, तो y की जगह क्या लिख देंगे, 4 लिख देंगे। तो अब देखिए 3 प्लस 7 प्लस 4 प्लस 4 कितना आ गया ये हमारा, 3 प्लस 7 इज 10 प्लस 4 इज 14, 18, 18 आ गया और 18 9 से डिवाइड हो जाता है। तो हमारा लीस्ट नंबर कौन सा आ गया, D part is our correct answer. Let's do next question now.